दोस्तों, आज हम बात करेंगे इंडिया वर्सेस zimbabwe के मैच Prediction की, बात करेंगे दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 की, और मैं आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स भी बताने वाला हूं। जब दोनों ही टीमें एक दूसरे के अगेंस्ट खेलती हैं तो कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, साथ में इस ग्राउंड पे कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, सारे इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों, वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, आपको ही फायदा होने वाला है। मैच वेन्यू की बात करें तो ये मैच मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में खेला जाएगा। इंडिया में आप इस मैच को डेढ़ बजे से लाइव देख सकते हो। चलिए पिच रिपोर्ट की बात करते हैं। दोस्तों, इस ग्राउंड पे जो लास्ट के तीन टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए तो इनका आप रिकॉर्ड देखोगे तो दोस्तों ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैचेस देखने को नहीं मिले, एवरेज स्कोरिंग मैचेस देखने को मिले हैं। दोस्तों, ये जो पिच रहती है बैटिंग के लिए भी ठीक ठाक है, लेकिन यहाँ पे फास्ट गेंदबाजों को काफ़ी हेल्प मिलती है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की पिचेस की खासियत है कि यहाँ पे बाउंस और कैरी अच्छा होता है, जिसकी वजह से फास्ट गेंदबाजों को काफ़ी हेल्प मिलती है। साथ में इस ग्राउंड पे जो टोटल टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए वो 16 खेले गए, जिसमें जो फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने 6 मैच जीते और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने 10 मैच जीते हैं। यहाँ का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ तिरालीस रन का, हाईएस्ट स्कोर इंडिया ने बनाया और दोस्तों लोएस्ट स्कोर भी इंडिया ने बनाया, ये देखने वाली बात है। स्कोरिंग पैटर्न की बात कर ले तो दोस्तों डेढ़ सौ से कम का स्कोर यहाँ पे 9 बार बना है और दोस्तों 190 से ज़्यादा का स्कोर यहाँ पे एक बार भी नहीं बना है। आपको क्या लगता है इस मैच में कितना का स्कोर बनेगा, 190 से ज़्यादा का बनेगा या कम का बनेगा? कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ में हेड टू हेड मैचेस की बात कर लें तो दोनों ही टीमों ने आपस में अभी तक 7 मैच खेले, जिसमें से इंडिया ने 5 मैच जीते और दोस्तों जिम्बाब्वे ने भी 2 मैच जीते हैं। रिसेंट फॉर्म की बात करें, इंडिया अपना लास्ट मैच जीत कर आ रहा है और जिम्बाब्वे अपना लास्ट मैच हार कर आ रहा है। दोस्तों, ये इंडियन टीम की प्लेइंग 11 है, मुझे नहीं लगता कोई भी चेंज होने वाला है। अगर प्लेइंग 11 में कोई भी चेंज होता है तो इसकी न्यूज़ मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। Telegram channel का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। चलिए प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो केएल राहुल की बात करें, लास्ट मैच में अच्छी बैटिंग करी थी, 50 रन इन्होंने बनाए थे। साथ में जिम्बाब्वे के खिलाफ भी इन्होंने 3 मैच खेले, लेकिन केवल 69 रन ही बना पाए हैं। साथ में इस ग्राउंड पे इन्होंने 2 मैच खेले जिसमें मात्र 4 रन बनाए। जी हाँ दोस्तों, रोहित शर्मा की बात करें, लास्ट मैच में भी 2 रन बना के जल्दी आउट हो गए थे। दोस्तों, इस पूरे टूर्नामेंट में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया, इस पारी को छोड़ देता हूँ। साथ में दोस्तों जिम्बाब्वे के खिलाफ इन्होंने 2 मैच खेले जिसमें मात्र 10 रन किए और दोस्तों इस ग्राउंड पर इन्होंने 5 मैच खेले जिसमें 72 रन इन्होंने बनाए। इनको आप चाहो तो ड्रॉप करके भी चल सकते हो स्मॉल लीग में। विराट कोहली की बात करें, जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं। लास्ट मैच में 64 रन की शानदार इनिंग खेली थी, नाबाद रहे थे और टीम को जीत दिलाई थी। साथ में दोस्तों इन्होंने भी जिम्बाब्वे के खिलाफ 2 मैच खेले जिसमें मात्र 26 रन ही कर पाए और दोस्तों इस ग्राउंड पर 4 मैच खेले जिसमें एक रन किए। ये देखने वाली बात है। सूर्य कुमार यादव की बात करें, ये भी लगातार अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। लास्ट मैच में काफ़ी तेजी से रन बना रहे थे, लेकिन तीस रन बना के आउट हो गए थे। और इस ग्राउंड पे इन्होंने भी एक मैच खेल रखा है, जिसमें केवल पंद्रह रन ही बना पाए थे। लेकिन दोस्तों अगर इस मैच में इनकी बैटिंग जल्दी आ जाती है तो मुझे लगता है एक बड़ा स्कोर ये बना सकते हैं। हार्दिक पांड्या की बात करें, लास्ट मैच में दोस्तों बॉलिंग अच्छी करी थी, दो विकेटें इन्होंने निकाले थे। साथ में इस ग्राउंड पे दो मैच खेले जिसमें चालीस रन बनाए और दोस्तों गाइस इन्होंने यहाँ पे चार विकेटें भी निकाले। जी हाँ दोस्तों, दिनेश कार्तिक ने लास्ट मैच में केवल सात रन किए। साथ में दोस्तों इस ग्राउंड पे इन्होंने तीन मैच खेले जिसमें उन्होंने मात्र नौ रन ही बनाए, क्योंकि दोस्तों इनकी बैटिंग इतनी जल्दी नहीं आ पा रही है। अक्षर पटेल की बात कर लेते हैं, लास्ट मैच में सात रन किए थे। साथ में दोस्तों इस ग्राउंड पे इन्होंने एक मैच खेला है जिसमें केवल दो ही रन बनाए और दोस्तों बॉलिंग इन्होंने नहीं करी थी। और दोस्तों जिम्बाब्वे के खिलाफ इन्होंने पांच मैच खेले जिसमें छह विकेटें इन्होंने निकाले। दोस्तों इनके बारे में बता दूं, दोस्तों इस मैच में हो सकता है ये अपने चार ओवर पूरे डाल जाएं। साथ में रविचंद्र अश्विन की बात करते हैं, लास्ट मैच में तेरह रन किए थे पर विकेट नहीं मिला था। साथ में दोस्तों जिम्बाब्वे के खिलाफ दो मैच खेले जिसमें दो विकेटें इन्होंने निकाले और इस ग्राउंड पे तीन मैच खेले जिसमें इनको एक विकेट मिला है। दोस्तों हो सकता है ये भी अपने चार ओवर पूरे डाल जाएं इस मैच में। भुवनेश्वर कुमार की बात करें, लास्ट मैच में विकेट लेस रह गए थे लेकिन काफ़ी अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं। साथ में जिम्बाब्वे के खिलाफ इन्होंने दो मैच खेले जिसमें दो विकेटें निकाल चुके हैं और दोस्तों इस ग्राउंड पे तीन मैच खेले जिसमें इन्होंने, माफ करिएगा, दो मैच खेले जिसमें इन्होंने तीन विकेटें निकाले हैं। अर्शदीप सिंह की बात करें, जबरदस्त बॉलिंग कर रहे हैं। लास्ट मैच में देखोगे दो विकेटें निकाले, इस ग्राउंड पे भी इन्होंने तीन विकेटें निकाले। मोहम्मद शमी की बात करें, लास्ट मैच में एक विकेट मिला है और इस ग्राउंड पे भी इन्होंने एक विकेट निकाला है। दोस्तों ये इंडियन टीम के बेंच प्लेयर जिनको हो सकता है मौका मिल जाए, अगर मौका मिलता है तो दोस्तों आप इनके रिकॉर्ड्स देख लीजिएगा। हो सकता है युजवेंद्र चहल इस मैच में खेल जाए तो इनके रिकॉर्ड्स आप एक बार यहाँ पे देख लीजिएगा। चलिए जिम्बाब्वे की बात करते हैं तो दोस्तों इस जिम्बाब्वे टीम की प्लेइंग इलेवन है। चलिए अब बात करते हैं प्लेयर परफॉर्मेंस की। तो सबसे पहले माधव वेरे की बात करें, लास्ट मैच में केवल एक रन बना के जल्दी आउट हो गए थे और इस टूर्नामेंट में भी इन्होंने कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया है। कैरिक इरविन की बात करें जो कि टीम के कैप्टन है पर लगातार फ्लॉप हो रहे हैं, आप यहाँ पे इनका परफॉर्मेंस देख सकते हो। चिकावा की बात कर लेते दोस्तों, विकेट कीपर बल्लेबाज ये कैप्टनसी नहीं कर रहे हैं। साथ में दोस्तों आप यहाँ पे इनका परफॉर्मेंस देखोगे तो इनका भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन आप विकेट कीपिंग सेक्शन में इनको ही लेके चलना पड़ेगा। साथ में सैम विलिंग्स की बात करें, ये एक इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले। दोस्तों देखो लास्ट मैच में अट्ठाईस रन किए थे, बॉलिंग भी कर रहे हैं पर विकेट नहीं मिला था। पर सेकंड लास्ट मैच में देखोगे तो एक विकेट और गए चौंसठ रन की शानदार इनिंग इन्होंने खेली थी। और दोस्तों इंडिया के खिलाफ भी एक मैच खेल चुके हैं जिसमें सत्रह किए और एक विकेट भी इन्होंने निकाला है इंडिया के खिलाफ, तो ये इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे।
सिकंदर रजा की बात करते हैं, लास्ट मैच में बैटिंग अच्छी करी थी पर विकेट नहीं मिला था। और दोस्तों इंडिया के खिलाफ भी ये खेल चुके हैं, चार मैचेस में उनतालीस किए, बॉलिंग में पर विकेट नहीं मिला है। साथ में शुम्बा की बात करें तो दोस्तों लास्ट मैच में देखो केवल दो ही रन बना पाए थे और गाइस रिसेंट फॉर्म भी बहुत ही ज़्यादा खराब चल रही है। बर्ल की बात करें तो दोस्तों इनका भी फॉर्म कुछ खास नहीं है, आप इनका परफॉर्मेंस देख सकते हो। जोंगवे की तरफ चलें, लास्ट में एक विकेट इन्होंने निकाला। रिचर्ड की बात कर लेते हैं, ये इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले, लास्ट मैच में दो विकेट, सेकंड लास्ट मैच में भी दो विकेट निकाले हैं। चितारा की बात करते हैं, लास्ट मैच में विकेट लेस रहे थे, इस मैच में विकेट लेस और इस मैच में भी विकेट लेस रहे थे, लेकिन इंडिया के खिलाफ दो मैच खेले जिसमें इनको एक विकेट मिला है। मुजरबानी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले, इनका परफॉर्मेंस देखोगे लास्ट के तीनों मैचेस में इन्होंने विकेटें निकाले हैं और इंडिया के खिलाफ भी ये तीन विकेट निकाल चुके हैं। दोस्तों ये इनके बेंच प्लेयर हैं, तो दोस्तों इनका आप परफॉर्मेंस एक बार देख लीजिएगा कैसा क्या परफॉर्मेंस आएगा। साथ में दोस्तों इस ग्राउंड के अकॉर्डिंग प्लेयर्स की बात कर लेते हैं जिनको आपको अपनी टीम में लेना जो अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं इस ग्राउंड पे, तो अर्शदीप सिंह नो डाउट, विराट कोहली और हार्दिक पांड्या। साथ में कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं दोस्तों, ये सेफ पिक रहने वाले राहुल कोहली, साथ में यादव, अर्शदीप सिंह और सिकंदर रजा, और ये रिस्की ऑप्शन है, आप यहाँ पे देख लीजिएगा। दोस्तों पर पहले मैं आपको इस ऐप के बारे में बताना चाहता हूँ। इस ऐप का नाम फैंटेसी अखाड़ा है। ऐप का लिंक और Referral Code मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप वहां से इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। साथ में Referral Code का यूज़ करोगे तो आपको पाँच सौ रुपये का बोनस मिलता है, साथ में आपको कॉइन्स भी मिलते हैं। इन कॉइन्स को आप रियल कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। कैसे करोगे इसके ऊपर मैंने फुल वीडियो बना रखी है, उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाके जरूर से देख लीजिएगा। साथ में दोस्तों इंग्लैंड और श्रीलंका वाले मैच में आपको पचास हजार रुपये का फ्री गिव अवे मिल रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। इसको आप बिल्कुल फ्री में ज्वाइन कर सकते हो, वो भी दोस्तों तीन टीमों के साथ आप ज्वाइन कर सकते हो, एक टीम नहीं, दो टीम नहीं, बल्कि पूरी तीन टीमों के साथ आप इस लीग को ज्वाइन कर सकते हो। और दोस्तों मेरा जो हाईली इन्वेस्टमेंट रहता है वो दोस्तों यहाँ पर ही रहता है। आप मेरी विनिंग्स और मेरा डिपॉजिट बैलेंस देख के अंदाज़ा लगा ही सकते हो मैं यहाँ पे कितना हाई इन्वेस्टमेंट करता हूँ। दोस्तों मैं यहाँ पे हाई इन्वेस्टमेंट क्यों करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे जीतना आसान है, कंपटीशन कम है, एंट्री फीस भी कम लगती है अदर फैंटेसी ऐप्स के मुकाबले। एक बार आप भी ट्राई करके देखो, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। विकेट कीपर सेक्शन की बात करते हैं तो मैंने ऐसे चिकावा को पिक किया। चलिए बैटिंग में चलते हैं, तो यहाँ से मैंने विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव और केएल राहुल को पिक किया। दोस्तों रोहित शर्मा को अभी मैं आपको बताऊंगा किन की जगह आप इनको ले सकते हो। साथ में नीचे देखोगे तो गाइस स्मॉल लीग के लिए और गाइस ग्रैंड लीग के लिए भी मुझे नहीं लगता कोई सेफ ऑप्शन आपके लिए यहाँ पे रहने वाले हैं। चलिए ऑलराउंडर सेक्शन में चलते हैं, तो यहाँ पे मैंने हार्दिक पांड्या, सैम बिलिंग्स और गाइस मैंने यहाँ पे सिकंदर रजा को पिक किया है। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं तो अक्षर पटेल को ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो, मुझे लगता है इस मैच में इनको चार ओवर पूरे मिलेंगे डालने के लिए। साथ में बॉलिंग में बात कर लेते हैं तो गाइस मैंने यहाँ पे शमी, अर्शदीप सिंह, मुजरबानी और दोस्तों भुवनेश्वर कुमार को पिक किया है।
ऑप्शन की तरफ चलते हैं। अच्छी ऑप्शन जो रहने वाली आपके पास यहाँ पे रिचर्ड की, आप इनको ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो। एक ऑप्शन और है आपके पास यहाँ पे जोंगवे की, आप इनको ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो। ये दोनों सेफ ऑप्शन आपके लिए रहने वाले हैं। दोस्तों अगर आप रोहित शर्मा को अपनी टीम में लेना चाहते हो तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली बॉलिंग सेक्शन में आना है और यहाँ से भुवनेश्वर कुमार को आप ड्रॉप करोगे और यहाँ से आप रोहित शर्मा को पिक कर सकते हो। अगर आप रोहित शर्मा को लेना चाहते हो तो इस तरीके से भी ले सकते हो या फिर ऑलराउंडर सेक्शन में से किसी को ड्रॉप कर सकते हो। पर दोस्तों यहाँ पे तीनों ही इंपॉर्टेंट है तो मैं यहाँ पे किसी को भी ड्रॉप नहीं करूँगा। रोहित शर्मा को मैं इसलिए नहीं ले रहा हूँ क्योंकि दोस्तों इनकी रिसेंट फॉर्म बहुत ज़्यादा खराब चल रही है, इसलिए मैं इनको पिक नहीं करूँगा। कैप्टन देखोगे विराट कोहली रहने वाले जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं और दोस्तों वाइस कैप्टन आप देखोगे तो मैंने अर्शदीप सिंह को बनाया। साथ में एक अच्छी ऑप्शन जो मुझे लगता है इस मैच में हो सकती है वो लोकेश राहुल की है, आप इनको वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो। अगर दोस्तों सूर्य कुमार यादव की बैटिंग जल्दी आ जाती है तो ये भी अच्छी पिक बन सकते हैं, लेकिन केएल राहुल एक अच्छी पिक आपके लिए इस मैच में बन सकते हैं। साथ में दोस्तों ये हमारी टीम का फाइनल प्रीव्यू है, आप इस टीम में जो भी चेंजेस करना चाहते हो आप कर सकते हो। दोस्तों ये जो टीम है हमारी ये स्मॉल लीग की और ग्रैंड लीग दोनों में मैं इस टीम को ट्राई करने वाला हूँ। चलिए अब हम अपनी सेकंड टीम देखते हैं। दोस्तों ये हमारी सेकंड ग्रैंड लीग की टीम है। इस टीम में मैं ये मान के चल रहा हूँ अगर इंडियन टीम पहले बैटिंग करती है और एक बड़ा स्कोर खड़ा करने में कामयाब होती है तो उस कंडीशन में ये टीम हमारी काम करेगी। दोस्तों मैं यहाँ पे ये मान के चल रहा हूँ रोहित शर्मा और लोकेश राहुल के बीच में हमको एक बड़ी साझेदारी देखने को मिलेगी। अगर ऐसा होता है तो उस कंडीशन में ये टीम अच्छा कर जाएगी। और इस टीम में आपको देखोगे तो मैंने हार्दिक पांड्या को नहीं लिया है क्योंकि दोस्तों इस टीम में मैं मान के ये चल रहा हूँ इन दोनों के बीच में अगर 10 ओवर तक की साझेदारी हो जाती है तो कैसे दोनों ही प्लेयर्स अच्छा अच्छा स्कोर कर देंगे और उसके बाद दोस्तों मुझे लगता है इन्हीं दोनों की बैटिंग आ पाएगी। हार्दिक पांड्या को उतनी बैटिंग करने का मौका नहीं मिलेगा, इसलिए मैं उनको नहीं रखा है। और दोस्तों अगर आप टीम के अकॉर्डिंग बात करोगे तो जिम्बाब्वे की टीम भी काफ़ी हल्की है, तो इसलिए मुझे लगता है यहाँ पे अक्षर पटेल अपने चार ओवर पूरे डाल सकते हैं, जिसमें अगर ये दो विकेटें भी निकाल देते हैं तो ये हमारे लिए बेस्ट पिक हो जाएंगे और ये ग्रैंड लीग में हम काफ़ी अच्छी रैंक पे आ जाएंगे। चलिए अब हम अपनी तीसरी ग्रैंड लीग की टीम देखते हैं। दोस्तों इस टीम में मैं ये मान के चल रहा हूँ अगर रोहित शर्मा जल्दी आउट हो जाते तो दोस्तों यहाँ आप यहाँ से देखो विराट कोहली की बैटिंग जल्दी आ जाएगी और दोस्तों ये काफ़ी अच्छी फॉर्म में भी चल रहे हैं तो मुझे लगता है एक बड़ा स्कोर कर सकते हैं। और सूर्य कुमार को मैंने वाइस कप्तान बनाया क्योंकि दोस्तों मुझे लगता है इस मैच में ये बड़ा स्कोर बना सकते हैं। और गाइस आप यहाँ पे देखोगे तो मैंने जिम्बाब्वे की जो बॉलिंग है उसको थोड़ा बैक किया है, दो बॉलर्स मैंने इस टीम में रखे, साथ में सिकंदर रजा भी अपने चार ओवर डालेंगे। तो दोस्तों अगर ऐसा होता है तो उस कंडीशन में ये टीम हमारी अच्छा कर जाएगी। चलिए अब हम अपनी फोर्थ टीम देखते हैं। दोस्तों ये हमारी लास्ट टीम है जो कि काफ़ी डिफरेंट है। इस टीम में आपको रोहित शर्मा देखने को मिलेंगे लेकिन लोकेश राहुल इस टीम में आपको देखने को नहीं मिलेंगे। कप्तान सिकंदर रजा रहेंगे, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स दे सकते हैं और वाइस कप्तान मैंने हार्दिक पांड्या को बनाया। अगर आप और थोड़ा रिस्क लेना चाहते हो सैम बिलिंग्स को ट्राई कर सकते हो, ये भी एक अच्छी ऑप्शन बन सकते हैं, या फिर दोस्तों आप मोहम्मद शमी को भी ट्राई कर सकते हो वाइस कैप्टन के तौर पर।
दोस्तों ये हमारी फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगी। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि टॉस होने के बाद स्मॉल लीग की और ग्रैंड लीग की टीम्स मैं आपको यहाँ पे देता हूँ, तो यहाँ पे जरूर से जुड़ जाएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।